नमस्कार। आज मैं फिर आपके समक्ष अपराध की एक और घटना लेके आया हूँ, जो मेरे डीआईजी रेंज, बल्कि मैं उस समय जनवरी में आईजी रेंज हो गया था, आईजी रेंज बरेली होते हुए घटित हुई थी मेरे चार में से एक जनपद में। आज की घटना बदायूं से संबंधित है। <clears throat> बात 8 जनवरी 2021 की है। सुबह करीब सवा चार बजे थाना कादर चौक जनपद बदायूं में आराम सिंह सन ऑफ होरीलाल उपस्थित हुए और इन्होंने बताया कि मेरे भाई दीनदयाल रात में घर में सो रहे थे, रात में किसी ने आकर उनको गोली मार दी। सूचना गंभीर थी, किसी व्यक्ति की गोली मारकर हत्या की गई थी रात में उसके घर में ही। पूरी एसओपी फॉलो की गई। इंस्पेक्टर तुरंत पहुँचे। सवेरा होते होते सीओ उझानी संजय कुमार रेड्डी थे, वो भी पहुँचे। एसपी सिटी भी पहुँच गए। वहाँ पर काफ़ी भीड़ भाड़ इकट्ठा हो गई। <clears throat> डॉग स्क्वाड को भी बुला लिया गया सुबह सुबह। डॉग स्क्वाड का स्नाइपर डॉग भी पहली तो पहले तो वो घर ही में बार बार घूमता रहा, फिर पिछले दरवाजे से निकलकर मुख्य मार्ग तक आया, फिर वहीं पर भटक जाया करता था। कई बार हैंडलर ने कोशिश की कि हो सकता है उससे कुछ लीड मिल जाए, लेकिन लीड इतनी ही वो दे पाया कि जो कुछ भी हुआ है वो घर के पिछले दरवाजे से हुआ है। पिछले दरवाजे का मतलब जो कुछ जो कोई भी आया था वो पिछले दरवाजे से भीतर आया और पिछले दरवाजे से ही बाहर चला गया और उसका आ, उसका ट्रेल उसे मुख्य मार्ग तक मिला। मुख्य मार्ग के बाद आ, उसके बारे में कोई सूचना, कोई महक, उसका कोई सेंट जिसे कहते हैं, वो उस डॉग को नहीं मिला। गोली सिर में मारी गई थी। जनवरी की कड़ाके की ठंड थी। मृतक दीनदयाल रजाई कंबल ओढ़े हुआ था, नीचे गद्दा बिछा हुआ था चारपाई पर। सिर में गोली मारी गई थी, ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा हुई थी, पूरा गद्दा भीग गया था, उसके नीचे भी खून रिस रहा था, रजाई का भी कुछ पार्ट खून से तर बतर हो गया था। <clears throat> वहीं पंचायतनामा भरने की कार्रवाई की गई। खून से सने रजाई के गद्दे के नमूने और जो नीचे ब्लड गिरा हुआ था उसमें खून आलूदा मिट्टी, ये सब सील करने के बाद पंचायतनामा की पूरी कार्रवाई करके बॉडी को जिला चिकित्सालय की मॉर्चरी में पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया। <clears throat> उसी दिन यानी 8 जनवरी को ही शाम को पीएम रिपोर्ट आ गई।
पीएम रिपोर्ट से स्पष्ट था, जो उसमें कॉज ऑफ डेथ था, कि cause of death due to haemorrhage because of anti mortem gun shot injury. Hindi में कि जो चोट गन शॉट की वजह से इसे लगी है, उससे अत्यधिक रक्तस्राव होने की वजह से मृत्यु हुई है, ऐसा मृत्यु का कारण पीएम रिपोर्ट में लिखा था। क्राइम सीन और डॉग स्क्वाड के मूवमेंट से, डॉग के मूवमेंट से ये बात तो तय हो गई कि जो कुछ भी हुआ घर के भीतर, उसकी एंट्री और एग्ज़िट घर का पिछला दरवाज़ा था, क्योंकि <clears throat> मारने वाला उधर ही से आया और उधर से ही चला गया। चूँकि घर में मृतका की पत्नी पूजा अकेली थी उस समय, ऐसा संभव नहीं लग रहा था कि कोई पीछे के दरवाजे से खोल के, क्योंकि दरवाज़ा तोड़ा नहीं गया था, वो भीतर आएगा, दीनदयाल की हत्या कर देगा, गोली की आवाज़ भी आई होगी और उसकी पत्नी को न पता हो। पर पत्नी का रोना, चिल्लाना, बिलखना, बेहोश हो जाना और सवेरे करीब तीन बजे के आसपास, दो से तीन के बीच में सबसे पहले वही उसी ने हल्ला मचाना शुरू किया था। बाहर निकलकर पूरे गांव में शोर की, मार दिया, मार दिया, मार दिया, किसी ने मार दिया, हमारे पति को किसी ने मार दिया। फिर पूरा मोहल्ला इकट्ठा हो गया। चूँकि बॉडी अभी अंतिम संस्कार हुआ नहीं था दीनदयाल का, इसलिए सिर्फ उसका हैंड स्वैब, ये फॉरेंसिक में बड़ा इम्पोर्टेंट हो गया है आजकल कि हाथ को एक केमिकल से हाथ धुलवा के उसका और एक बॉटल में रख लेते हैं कि कल को किसी चीज़ से अगर उसका मिलान करना हो कि किसी कोई चीज़ उसके हाथ में थी, उसका भी इसी तरह से स्वैब निकाल के उसका वॉश करके और उसका मिलान किया जाता है। और उससे और उसके अलावा जो फायर आर्म यूज़ हुआ है, अब उसकी भी फॉरेंसिक जांच कराई जाती है। उसका हैंड स्वैब लेकर सील करके उसे थाने पर भिजवा दिया गया। मृतक के अंतिम संस्कार होने का वेट किया जा रहा था। सब नाथित आ गए। आठ तारीख को पोस्टमार्टम होके बॉडी आई ही थी, रात हो गई थी। अगले दिन नौ तारीख को उसका अंतिम संस्कार हुआ। अंतिम संस्कार के बाद जब सब लोग आ गए, उसके बाद फिर पुलिस ने अपनी इन्वेस्टिगेशन शुरू की। <clears throat> मृतक के भाई और उसके और परिजनों से सबसे पहले पूछताछ का सिलसिला शुरू हुआ कि आखिर क्या हो सकता है, कौन सी ऐसी बात थी, कोई रंजिश थी। और जैसा मैं बार बार कहता हूँ कि हमारे यहाँ पुलिस में एक थ्योरी है कि पहले जर जोरू ज़मीन, पहले जर जोरू और ज़मीन, इन तीन का इन इन तीन जो ये जो तीन कारण हैं, 90 परसेंट इस तरह की हत्याएं, 90 परसेंट इस तरह की वारदात इन्हीं तीनों के कारण होती है। इसलिए उसी परिप्रेक्ष्य में परिजनों से बात करनी शुरू की गई, पूछताछ की गई।
मृतक के भाई ने बताया कि मेरे भाई दीनदयाल की उम्र लगभग सैंतालीस वर्ष है। आज से करीब 20-25 वर्ष पूर्व उसकी शादी गुटैया गांव की सखेसा नाम की एक महिला से, एक लड़की से, एक औरत से हुई थी। सखेसा की दीनदयाल से दो पुत्रियां थीं। चूँकि दीनदयाल पैसे वाला था, सक्षम था, इसलिए उसके बाद दो पुत्रियों के बाद सखेसा जब जब गर्भवती हुई उसने उसका भ्रूण परीक्षण कराया और हर बार उसे ये बताया गया कि पेट में कन्या है, सखेसा के पेट में कन्या है, और उसने ज़बरदस्ती बिना अपनी पत्नी के कंसेंट के ये गर्भपात करा दिया। <clears throat> वो भ्रूण नष्ट करा दिया, जबकि सखेसा ने इसका हमेशा विरोध किया। उसके बाद जब दो लड़कियों के बाद एक दो बार उसे भ्रूण हत्या करानी पड़ी, तो उसके बाद उसने अपने तांत्रिकों, ओझा, सोखा, गंडा ताबीज़ वालों के चक्कर लगाने शुरू कर दिए। और उसका उसका सिर्फ एक ही प्रश्न होता था कि आखिर मुझे लड़का कब होगा, इतनी प्रॉपर्टी और खेत बाड़ी है, क्या होगा इसका, और मेरा वंश कैसे चलेगा, मैं जब मर जाऊंगा तो कौन मेरी चिता को आग देगा। <clears throat> कोई बहुत साफ उत्तर उसको कहीं से आ, मिला नहीं। सबने पैसे लिए और उसकी मनमाफिक बात कह के उसे जाने दिया। उसका अपना जो तांत्रिक था जिससे जिस पर वो ज़्यादा यकीन करता था, उसके पास दीनदयाल बार बार गया और उनसे यही कहता रहा कि कोई उपाय बताइए, नहीं तो मेरा वंश डूब जाएगा। बार बार पूछने के बाद तांत्रिक ने उसे ये बताया कि देखो, इस पत्नी से, इस महिला से तुम्हें पुत्र की प्राप्ति नहीं होगी, तुम्हें किसी दूसरी कम उम्र की महिला से शादी करनी होगी, वो तुम्हें पुत्र देगी और तभी तुम्हारा वंश चलेगा, तभी तुम जो चाहते हो वो होगा और तुम्हारे प्रॉपर्टी और तुम्हारे जो जितना तुम्हारा व्यवसाय है, खेत बाड़ी है, उसका वही वारिस होगा। अब बहुत बार मैं बता चुका हूँ कि ये तांत्रिक, ओझा, सोखा, ये जो गंडे ताबीज़ वाले हैं, ये जो शर्तिया आपका काम करने का ठेका ले लेते हैं, इनका कोई आधार नहीं होता। ये सिर्फ आपकी मन स्थिति को देख के और पैसे की लालच में कुछ भी बता सकते हैं जिसका कोई आधार नहीं है। अब कोई ये कैसे बता सकता है कि ये महिला आपके लिए बेटा नहीं जन सकती है? कौन बता देगा इसे? लेकिन उसने बताया और उस पर इतना विश्वास था दीनदयाल का कि उसी दिन उसका दिमाग फिर गया और उसी दिन से उसने सखेसा को परेशान करना शुरू कर दिया। सबसे पहले उसने सखेसा पे बदचलनी का आरोप लगाया। उसके बाद उसने ये कहा कि इसको कोई दिमागी बीमारी हो गई है, अब ये पागल हो रही है। धीरे धीरे अपने रिश्तेदारों में, नात हित में इतना हल्ला किया कि एक दिन उसे अपनी दोनों बच्चियों के साथ मारपीट के घर से बाहर निकाल दिया।
मन में उसके जानिए, आप समझ ही रहे होंगे उसके क्या था और क्यों वो उसको निकाल के बाहर करना चाह रहा था। थोड़े दिन बाद यानी उसके भाई ने ये बताया कि अब से कोई दस ग्यारह साल पहले उसने एक बिहार की पूजा नाम की बहुत कम उम्र की एक लड़की से शादी कर ली। चूँकि एक पत्नी को मार के बाहर निकाल चुका था और समाज में थोड़ा सा खुसुर पुसुर इस मामले में होती थी, इसलिए उसने पूजा से कोर्ट मैरिज की, अरेंज मैरिज नहीं की और कोर्ट मैरिज करने के बाद वो उसे ला के घर में रखने लगा। इस शादी के बाद पूजा से, पूजा उर्फ कमलेश उसका नाम था, उससे उसे दो पुत्रों की प्राप्ति हुई। अब उसे अपने तांत्रिक पर पूरा यकीन था। उसने यही कहा था कि किसी कम उम्र की लड़की से शादी करोगे तुम्हें पुत्र रत्न प्राप्त होगी, और उसे दो दो पुत्र प्राप्त हुए। चूँकि दीनदयाल की पुत्र की चाहत पूरी हो गई, वो और वो इसी और पूजा इस बात को जानती थी, वो उसकी कमज़ोरी जानती थी कि बच्चे यानी बेटे इसकी कमज़ोरी हैं, बेटों के लिए ही ये मुझे ले आया है वहाँ से और अपनी पत्नी बनाकर रखा हुआ है। वो घर में मनमानी करना शुरू कर दिया। भाइयों और बाकी घर वालों ने जो शक जाहिर किया वो पूजा पर ही किया कि ये मनमानी करती थी और इसके सामने कभी दीनदयाल बोल नहीं पाता था, जबकि दीनदयाल खुद हैकड़ था और उसके पास अच्छी प्रॉपर्टी थी, लोग उसको बड़ी सम्मान की दृष्टि से भी देखते थे। घर वालों की शंका पे पूजा को थाने पर लाया गया। महिला पुलिसकर्मियों ने पूछताछ शुरू की, पर काफ़ी देर तक पूजा यही बताती रही कि सखेसा के घर वालों ने मारा होगा, क्योंकि इसने सखेसा को बहुत परेशान किया था और उसको बच्चियों सहित घर से मार पीट कर बाहर निकाल दिया था। बार बार वो वही नाम पता उनका सब बताती रही, लेकिन इस बात में जब उसको आगे उलझाया जाता था, क्रॉस क्वेश्चनिंग की जाती थी, तो वो उसी में फंस जाती थी, फिर चुप हो जाती थी। थोड़ा सा महिला कर्मचारियों ने जब अच्छी पूछताछ शुरू की तो उसने उसने फिर बताना शुरू किया। उसने कहा, दीनदयाल की गांव में सड़क के किनारे नौ दुकानें हैं, जिनमें से एक दुकान में दीनदयाल दीनदयाल स्वयं बैठता था और बीज और खाद का कारोबार उसी दुकान से करता था, और बाकी दुकानें उसने किराए पर उठा रखी थीं और वो दुकान बहुत चलती थी। कभी कभी दीनदयाल जब किसी काम से बाहर जाता था, कोर्ट कचहरी के तमाम काम, रिश्तेदारों के तमाम काम, तो वो पूजा को कह जाता था कि दुकान पर बैठना, गल्ला यानी जो कैश रखने का, पैसे रखने का जो आ, कोई जो जगह होती है उस पर ध्यान रखना और हिसाब अच्छे से बना के रखना। पूजा दुकान पर बैठने लगी।
जो किराए वाली बाकी दुकानें थीं, उनमें से एक दुकान बबलू यादव की थी, जो शांति नगला उझानी का रहने वाला था और किताब सिंह का बेटा था। बबलू की बिजली की सामान बिजली के सामान और मोबाइल रिपेयरिंग की दुकान थी। धीरे धीरे दोनों में संबंध हो गए। पूजा ने बताया कि दो पुत्र होने के बाद दीनदयाल का इंटरेस्ट उसमें बहुत कम हो गया था। वह जो कुछ भी करता था, अपने दोनों लड़कों के लिए करता था। उनको घुमाने ले जाना, उनके लिए तरह तरह के कपड़े बनवाना, उनकी जो फरमाइश होती थी वो पूरा करना, उसका इंटरेस्ट पूजा में बहुत कम हो गया था। इधर उसने कहा कि बबलू उसकी उम्र का था, नौजवान था, बहुत ध्यान रखता था, केयर करता था और जब हम अस्पताल, उसमें जब हम दुकान में बैठे होते थे तो वो बराबर जो ग्राहकों का हिसाब किताब है उसको करना, पैसे का जो हिसाब किताब है उसको करना, इसमें उसकी मदद किया करता था और धीरे धीरे उससे उसके संबंध हो गए। इसी बीच में दीनदयाल को गाँव के लोगों ने बताया कि तुम्हारी गैर मौजूदगी में बबलू तुम्हारे घर आता जाता है, काफ़ी देर तक वहाँ रुकता है और ऐसा लग रहा है कि दोनों के बीच में कुछ चक्करबाजी है। दीनदयाल सतर्क हो गया और बराबर निगाह रखने लगा चोरी छिपे और एक दिन उसने बबलू को अपने घर के भीतर ही अपनी पत्नी पूजा के साथ रंगे हाथों पकड़ लिया। उस दिन बबलू को बहुत मारा पीटा और उससे दुकान खाली करा ली। उससे दुकान का खाली कराना पूजा को बहुत बुरा लग गया। पूजा ने उससे कहा कि इसकी क्या गलती है, जो अपनी सफाई दे सकती थी वो देती रही और तब भी दीनदयाल नहीं माना। पूजा ने इस पे कहा कि ठीक है, मैं अपने दोनों बच्चों को लेके अपने मैके जा रही हूँ, मैं वहीं रहूँगी, मैं भीख मांग के बच्चों को खिला लूँगी, लेकिन अब यहाँ नहीं रहूँगी। इस पर दीनदयाल ने कहा कि तुमको जाना हो जा सकती हो, बच्चे यहाँ से कहीं नहीं जाएंगे। फिर जब पूजा ने कहा कि ठीक है नहीं जाएंगे, तुम बंद करके रखोगे इनको, तो एक दिन मैं दोनों बच्चों को भी जहर दे के खुद जहर खा लूँगी, मैं देखती हूँ तुम क्या करते हो, तुम ही जेल जाओगे, हम तीनों लोग मारे जाएंगे। तो ये सुन के ये सुन के दीनदयाल चुप हो गया और चुप हो गया और एकदम से जैसे वो कहते हैं डिफेंसिव हो गया, कुछ नहीं बोला। उसने कहा कि बबलू को उस दुकान को तुरंत वापस कर दो। दीनदयाल ने वैसा ही किया।
बबलू को फ़ोन करके बताया कि तुम उस दुकान में जाके अपना फिर से सामान रखो और अपना काम करो। पूजा ने यह भी कहा कि उस दुकान का किराया तुम नहीं लोगे, उस दुकान का किराया मैं लूँगी। इस पे भी दीनदयाल राज़ी हो गया कि ठीक है, इसका किराया तुम रखो। हालाँकि जो घर वालों ने और आसपास वालों ने ये बताया कि दुकान मिलने के बाद बबलू ने कभी भी कोई किराया नहीं दिया। सब लोग यही जानते थे कि पूजा ने उसको फ्री में ये दुकान दे दी है क्योंकि उसके पूजा से संबंध हो गए हैं। लेकिन इतना सब होने के बाद दीनदयाल दोनों पे नज़र रखने लगा। ज़्यादा समय वो दुकान पे रहता था, कभी ऐसा मौका नहीं देता था कि उसकी पत्नी पूजा दुकान पे आए। बाहर के कोई काम दूसरे लोगों को समझा के करा लिया करता था और घर पे रहता था। जब तक वो अपनी दुकानों में रहता था वो बबलू पे भी नज़र रखता था। वो किसी काम से भी जाता था तो वो फ़ौरन अपनी मोटरसाइकिल निकाल के घर जाके देखता था कि वो कहीं उसके घर तो नहीं गया है। इस तरह से उसने उन दोनों का मिलना जुलना लगभग बंद करा दिया। काफ़ी समय तक जब दोनों एक दूसरे से नहीं मिल पाए तो इन लोगों ने फिर ये डिसाइड किया कि ऐसे तो जीना मुश्किल कर देगा ये और इसे रास्ते से हटाना होगा। इसका तरीका बबलू ने निकाला कि देखो, घर के भीतर तुम रहती हो और वो रहता है, दो बच्चे तुम्हारे रहते हैं, भीतर से दरवाज़ा बंद होता है जिसको तोड़ना या खोलना नामुमकिन है। ऐसा करने पे वो जग जाएगा या पड़ोसी जग जाएंगे और किसी भी तरह से तुम्हारे घर के भीतर दाखिल होना बहुत मुश्किल है। मैं एक कट्टा और कारतूस तुम्हें दे देता हूँ और तुम्हें बता देता हूँ कि कैसे करना है। जब वो सो जाए, जिस दिन दारू पी के आए और सो जाए, उस दिन उसके सिर में गोली मार देना। बात तय हो गई। चार जनवरी को बबलू ने पूजा को एक कट्टा और चार कारतूस ला के दे दिए। एक कारतूस लोड भी कर दिया और उसे बता भी दिया कि जो उसका घोड़ा होता है, ट्रिगर को लोकल लैंग्वेज में घोड़ा कहते हैं, कि जो उसका घोड़ा होता है बस सिर के पास ले जाके उसे दबा देना, तुम्हारा काम हो जाएगा। आठ जनवरी को दीनदयाल बाहर से कहीं से आया, शायद शराब भी पिए था, जल्दी सो गया। करीब साढ़े आठ बजे के आसपास पूजा ने बबलू को वीडियो कॉल किया और उससे कहा कि आज ये जल्दी सो गया है और ऐसा लगता है शराब भी पी रखी है, ये हिल डुल भी नहीं रहा है, अच्छी शराब इसने पी रखी है, आज मौका है, अब तुम बताओ कैसे करना है। वीडियो कॉल पे वो कट्टा दिखाती रही और उधर से बबलू उसको बताता रहा कि ऐसे उंगली करके, ऐसे करके, सिर से आधा इंच एक इंच की दूरी पे करके और घोड़े को दबा दोगे तो इस तरह से ऐसे ऐसे हो जाएगा। ये कॉल उसकी लगभग इक्यावन मिनट की थी।
जो सीडीआर से निकाल के दिखाई देखी गई तो इंटरनेट कनेक्टिविटी इक्यावन मिनट और करीब पचपन सेकंड का था। यानी पूरी तरह से समझाया, इसको मुतमईन कर दिया। और उसको लगा कि अभी थोड़ी देर में सूचना आ जाएगी कि मैंने काम कर दिया। थोड़ी देर बाद फिर वीडियो कॉल आई तो बबलू को लगा कि काम शायद हो गया। उसने उधर से पूजा ने कहा कि मैं गई थी, लेकिन मेरा हाथ इतना कांप रहा था कि मुझे यह डर लग रहा था कि गोली सिर में लगेगी भी कि नहीं लगेगी। और अगर गोली चली, आवाज़ हुई और इधर उधर चली गई तो फिर अनर्थ हो जाएगा। ये दीनदयाल हम दोनों को जेल भिजवा देगा। पहले से खार खाए बैठा हुआ है, जेल भिजवा देगा, उसका काम हो जाएगा और हम लोग अनायास फंस जाएँगे। उसने बबलू से कहा कि तुम चले आओ, पीछे वाला दरवाज़ा मैं खोल के रख, रखती हूँ, मैं तुम्हारा इंतज़ार करूँगी, तुम पीछे से चले आओ, खुद ही ये काम करके पीछे से ही निकल जाओ, कोई नहीं जानेगा। इतना सुनते ही बबलू भाग के वहाँ आ गया। पिछला दरवाज़ा खुला हुआ था। पूजा और कमलेश उसका इंतज़ार कर रही थी। उसने कट्टा हाथ में दिया। बबलू कट्टा लेकर दबे पांव पहुंचा और सिर पर सटा के गोली मार दी। इतना सुनते ही बबलू को तुरंत गिरफ्तार करने के लिए टीम भेज दी गई और बबलू गिरफ्तार होकर आ गया। बबलू से भी पूछताछ शुरू हुई। बबलू ने भी वही बात बताई जो पूजा ने पूछताछ में बताई थी। पूजा और बबलू के सीडीआर निकाले गए और उसका क्राइम ब्रांच से अवलोकन करा के कितनी कॉल कब हुई है, तो कॉल ही कॉल भरी हुई थी। दिन में कॉल, रात में कार कॉल, वीडियो कॉल और पूरा दिन दोनों में बातचीत होती रहती थी। तो इस तरह से उसमें भी दोनों के संबंधों की पुष्टि सीडीआर से भी हो गई। बबलू का भी हैंड वॉश ले लिया गया, कट्टा परीक्षण के लिए भेज दिया गया। कट्टे की रिकवरी और कारतूस की रिकवरी पुलिस ने बबलू से कराई, क्योंकि मारने के बाद कट्टा और कारतूस लेकर बबलू भाग गया था। <clears throat> सारे एविडेंस इकट्ठा हो गए और इन दोनों को, बबलू और पूजा को, दोनों को जेल भेज दिया गया। वर्तमान में भी ये जेल में है। 18 फरवरी, 8 जनवरी की ये घटना है, सात बटे आठ जनवरी की रात की। 8 जनवरी को सुबह सवा चार बजे थाने पर सूचना थी और 11 जनवरी को बबलू और पूजा गिरफ्तार हो गए। सारे सबूत मिल गए, कट्टे की बरामदगी हो गई, कॉल डिटेल से दोनों के संबंध स्पष्ट हो गए, उनकी पुष्टि हो गई। और फिर चार्जशीट नंबर उनतालीस अठारह फरवरी को सभी साक्ष्य और सबूत के साथ कोर्ट में प्रस्तुत कर दी गई। दोनों अपराधी जेल में हैं, लेकिन अभी तक ट्रायल शुरू नहीं हुआ है।
अब आज के इस इंसिडेंट में वही पुरानी बातें कि एक तो वही पुत्र की चाहत, जिसके लिए कोई आदमी अपनी पहली पत्नी, उसकी दो बच्चियाँ, इन पर अनर्गल आरोप लगाकर मार पीट कर घर से बाहर निकाल देता है, क्योंकि किसी ने उसको ये बता दिया कि इस पत्नी से तुम्हें पुत्र की प्राप्ति नहीं हो सकती। कैसे कोई इतना नीचे तक गिर सकता है? कैसे कोई इतना इनडिफरेंट हो सकता है? कैसे कोई इतना अमानवीय हो सकता है? कैसे पुत्र के मोह में, पुत्र के लालच में तीन तीन प्राणियों को और अनर्गल आरोप लगाकर मारपीट कर घर से निकाल दिया। दूसरा कि पुत्रों के मोह में दीनदयाल ने पुत्र मोह में उसे इतना अंधा बना दिया कि वो पूजा की सारी गलत सही बातों को बर्दाश्त करता रहा, जो वो कहती थी वो मानता भी रहा। बबलू पूजा के लिए तो वही बात है कि एक इनोसेंट आदमी जिसका कोई लेना देना नहीं था, वो प्यार में बलि का बकरा बन गया। कल मैंने टीवी में एक फ़िल्म का गाना सुना था। हालाँकि मुझे गाने के रेफरेंस और कॉन्टेक्स्ट के बारे में नहीं पता किस सिलसिले में कब कहाँ गाया गया है, क्योंकि मुझे फ़िल्मों में बहुत कम इंटरेस्ट है। मैं बहुत कम फ़िल्में देखता हूँ, बहुत ज़रूरी फ़िल्में या बच्चों के साथ कभी किसी ने ज़िद की तो देखा है। मेरा इंटरेस्ट नहीं है फ़िल्मों में। लेकिन वो गाने के बोल आज इस आपराधिक घटना को लिखते समय मुझे याद आ गए कि ऐ मोहब्बत तेरे अंजाम पर रोना आया। आशा है आप भी सहमत होंगे। आज के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद।